जय माता दी प्रिय मित्रों, हर बार की तरह आज भी मैं आपके लिए बहुत छोटे छोटे उपाय लेकर आया हूँ। आज मैं जो आपको उपाय बताने जा रहा हूँ वो उपाय आपने दिवाली के दिन करने हैं, जिन्हें करने से आपके घर में लक्ष्मी की कृपा, आपके ऊपर कोई भी आर्थिक प्रॉब्लम अगर चल रही है तो वो आपकी ठीक हो जाए समस्या। अगर आप जॉब या अपने कारोबार में परेशान हो तो उसके लिए भी मैं आपको उपाय दिवाली के दिन के बताऊंगा, जिन्हें करने से आपकी जॉब या गवर्नमेंट जॉब के अंदर या आपकी कारोबार में कोई परेशानी आ रही है तो वो आपकी ठीक हो जाएगी। जो मैं आपके लिए छोटे छोटे उपाय लेकर आता हूँ, ये उपाय आप कोई भी व्यक्ति कर सकते हैं। इसमें ये नहीं होता कि आपको अपनी कुंडली या अपने ग्रहों को दिखाने की ज़रूरत होती है। आप जो भी उपाय आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं। इन उपायों से आपको कोई भी नुकसान नहीं होता। अगर उपाय मैं कोई आपको रात्रि में करने वाला स्पेशल बताऊंगा तो वो सिर्फ रात में करने वाले होते हैं। वैसे दिन सूर्य अस्त से पहले जो उपाय हम करते हैं उनका ज़्यादा असर हमें मिलता है। लेकिन दिवाली एक ऐसा दिन होता है जिसमें रात्रि के उपाय हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जैसा कि आप सभी को पता है कि दीपावली 4 नवंबर 2021 दिन वीरवार की है। तो दीपावली के दिन माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए हमें कौन से उपाय करने चाहिए, आज मैं आपको वो बताने जा रहा हूँ। आपने क्या करना है कि सबसे पहला उपाय ये है कि जब आपका रात्रि का भोजन बनता है, आपने अपने घर में से रात्रि के भोजन में से कुछ भोजन निकाल कर थोड़ा उसको आपने घर के बाहर किसी दरवेश को डालना है। ऐसा करने से आपके घर में दीपावली के दिन की जो नेगेटिविटी होती है चारों तरफ की, वो आपके घर में प्रवेश नहीं करती और आपके घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। और दूसरा उपाय ये है कि आपने अगर आर्थिक प्रॉब्लम आपके जीवन में ज़्यादा चल रही है, अगर आपके जीवन में आर्थिक प्रॉब्लम ज़्यादा चल रही है, आपके बिजनेस में प्रॉब्लम ज़्यादा आ रही है, तो दीपावली की रात अगर आप थोड़े से काले तिल अपने से वार कर एक कटोरी में रख लीजिए और दीपावली के अगले दिन आपने उस काले तिल को किसी पीपल के नीचे जाकर रख के आ जाइए। ऐसा करने से भी आपकी जीवन में जो आर्थिक प्रॉब्लम या बिजनेस के अगर अंदर आपके काम नहीं बन रहे तो वो काम आपके बनने शुरू हो जाएंगे। अब तीसरा उपाय, इस उपाय को करने से अगर गवर्नमेंट जॉब या आपको जॉब के अकॉर्डिंग या इंटरव्यू के अंदर अगर आपको परेशानियां ज़्यादा आ रही हैं तो वो भी आपके काम बनने शुरू हो जाएंगे। दीपावली के रात को आपने दही लेकर दही के अंदर आपने थोड़े से काले उड़द डालने हैं, साबुत काले माँ अगर उसके अंदर डालकर अपने से वार कर एक कटोरी आपने साइड में रख दीजिए दीपावली के दिन। और उस कटोरी को आपने जिसमें दही और काले उड़द आपने मिलाए हुए हैं, दीपावली के अगले दिन आपने पीपल के नीचे रख के आ जाइए। इसमें आपने कटोरी समेत रख कर आनी है, कटोरी उसके साथ रख कर आनी है। उस कटोरी को वापस आपने लेकर अपने घर नहीं आना जिसमें दही के साथ काले उड़द आपने रखे हैं, वो आपने कटोरी अपने घर वापस नहीं लेकर आनी। ऐसा करने से आपके जीवन में या आपके जो जॉब के अंदर या आपके एंट्रेंस टेस्ट के अंदर अगर कोई परेशानी आपको आ रही है तो वो आपकी परेशानी जल्दी ठीक हो जाएगी। अब मैं आपको बता रहा हूँ, लक्ष्मी पूजन के अंदर जब हम दीपावली के में लक्ष्मी पूजन करते हैं तो आपने 11 गोमती चक्कर और उसके साथ थोड़ा केसर एक पीले कपड़े के अंदर रखने हैं माता लक्ष्मी के आगे, और उसके ऊपर अगर आप लक्ष्मी चालीसा या आप जो भी अपनी लक्ष्मी माता के लिए पूजा या पूजन उस दिन करेंगी तो थोड़ा सा हल्दी का तिलक आपने गोमती चक्कर के 11 चक्रों के ऊपर 11 तिलक लगानी है, हर पीस के ऊपर एक। उसको पीले कपड़े में बांधकर दीपावली के अगले दिन आपने अपने लोकर अपने अलमारी के अंदर रखनी है, जिससे आपके घर के अंदर परेशानी पैसों को लेकर या बरकत को लेकर ना मिले। अब मैं आपको बता रहा हूँ, जो आप धनतेरस के दिन एक चांदी का सिक्का खरीद कर आओगे, उस चांदी के सिक्के के ऊपर आपने धनतेरस पर भी आपने पूजा की, उसी चांदी के सिक्के के ऊपर अगर आप दीपावली में लक्ष्मी पूजन करने के बाद आप अपने लोकर में या अपने कारोबार जहां आप करते हो उस अलमीरा के अंदर या उसके आप अपने लोकर में रखोगे वहाँ पर, तो आपके जीवन में फिर भी आपके कारोबार के अंदर बरकत में कमी नहीं देखने को मिलेगी। ये उपाय कोई भी व्यक्ति कर सकते हैं। इन्हें करने से हमें फ़ायदा बहुत मिलता है। और लक्ष्मी की प्राप्ति हमारे घर के अंदर, हमारे रसोई घर के अंदर अन्नपूर्णा माता के नाम से जानी जाती है। अगर आप अपने घर के अंदर, अपने रसोई घर के अंदर बर्तनों को जूठा रात को रखकर सोते हो तो आपके घर में लक्ष्मी की कभी भी कृपा नहीं बनती। और दीपावली एक ऐसा दिन होता है जिस दिन अगर आप अपनी रसोई घर में जूठे बर्तन रखेंगे या जूठ कहीं भी आप बर्तन जूठे रखेंगे रात्रि के समय या साफ सफाई नहीं रखेंगे अपने मेन गेट दहलीज में, तो आपके ऊपर माता लक्ष्मी की कृपा कभी भी नहीं बनती। दीपावली के दिन हमें अपने रसोई भी साफ रखनी होती है। रसोई घर के अंदर कभी कोई भी जूठ या कोई भी ऐसी चीज़ ना रखे जिससे रसोई के अंदर गंदगी फैले। और इसके अलावा आपका जो मेन गेट होता है उस गेट के इर्द गिर्द अंदर बाहर भी आपने साफ़ सफाई रखनी ज़रूरी होती है, क्योंकि लक्ष्मी माता को आप आमंत्रित कर रहे हो अपने घर में। अगर वहाँ पर कोई दिक्कत, वहाँ पर कोई गंदगी या वहाँ पर कोई कूड़ा पड़ा होगा तो आपके ऊपर लक्ष्मी माता की कृपा नहीं बनती है। अब मैं आपको उपाय बता रहा हूँ, अगर कोई व्यक्ति बीमार रहता है या उसको दवाई नहीं लग रही है तो दीपावली के दिन रात को 1.25 किलो जौ लेकर उसके ऊपर 4 नींबू रखकर उस बीमार व्यक्ति से 7 बार वार कर, अगर रात्रि के समय ही आप किसी आवारा पशु के आगे रख कर आ रहे हो या उसको बाहर किसी जगह पर, सुनसान जगह पर रख कर आ रहे हो तो आपके घर में जो बीमार व्यक्ति चल रहा है वो अपने आप ठीक होना शुरू हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नोटिफिकेशन के लिए आइकन बेल का बटन ज़रूर दबाएं। जय माता दी।